दोस्तों, अभी अभी पांच Stocks की तरफ से लेटेस्ट अनाउंसमेंट आया है stock bonus, stock split and dividend को लेकर। एंड आज की इस वीडियो के अंदर इन्हीं पांच Stocks की मैं आप लोगों को पूरी डिटेल्स दूंगा, बताऊंगा इन्होंने क्या क्या चीज़ें अनाउंस करी है एंड किस किस वैल्यूज से अनाउंस करी है। साथ ही साथ में बताऊंगा इनका करंट स्टॉक प्राइस क्या चल रहा है एंड इसके साथ ये भी बताऊंगा इन्हीं अनाउंसमेंट्स को देने की एक्स डेट्स क्या होने वाली है। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप इस वीडियो को एंड तक देखना एंड कहीं पर भी स्किप मत करना। चलिए अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताता हूं आपको कौन से हैं पांच Stocks जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार stock bonus, stock split and dividend announce किया है। चलिए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है नेटलिंक्स लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 258 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है सिक्स्थ ऑफ मार्च को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो stock bonus and dividend को लेकर रहने वाला है। तो आप इस स्टॉक को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख सकते हो, because अगर कंपनी ने काफी अच्छी वैल्यू से यहाँ पे डिविडेंड या फिर स्टॉक बोनस काफी अच्छे रेशियो से अनाउंस कर दिया तो डेफिनेटली हमें स्टॉक में काफी अच्छी रैली देखने को मिल जाएगी। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है राधिका ज्वेल टेक लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 170 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज करी है सिक्सटीन्थ ऑफ मार्च को एंड यहाँ पे जो पर्पस रहने वाला है वो स्टॉक स्प्लिट को लेकर रहने वाला है। तो आप इस स्टॉक को भी अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख सकते हो, because अगर कंपनी ने वन इस टू टेन या फिर टू इस टू टेन के रेशियो से स्टॉक स्प्लिट अनाउंस कर दिया तो डेफिनेटली हमें स्टॉक में भी काफी अच्छी रैली देखने को मिल जाएगी। एंड अगर ये स्टॉक आप लोगों की वॉच लिस्ट के अंदर में ऑलरेडी एडेड होगा तो आप इसे सही टाइम पे परचेस कर पाओगे, जिसकी वजह से यहाँ पे आपको इसके स्टॉक स्प्लिट का बेनिफिट तो मिलेगा ही मिलेगा, बल्कि शॉर्ट टर्म के अंदर में स्टॉक में जो भी रैली आएगी उसका भी बेनिफिट यहाँ पे आप लोगों को मिल जाएगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है ओसिया हाइपर रिटेल। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 244 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे स्टॉक स्प्लिट अनाउंस किया वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो यहाँ पे आपका एक स्टॉक टोटल 10 Stocks में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस स्टॉक स्प्लिट को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो थर्टीन्थ ऑफ मार्च की होने वाली है। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके स्टॉक स्प्लिट का बेनिफिट मिल पाए तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि थर्टीन्थ ऑफ मार्च से पहले पहले परचेस करना होगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है मारिको लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 489 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस किया 4.50 रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो एट्थ ऑफ मार्च की होने वाली है। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि एट्थ ऑफ मार्च से पहले पहले परचेस करना होगा। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है सैनोफी इंडिया लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 5355 रुपीस के ऊपर में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे स्पेशल डिविडेंड अनाउंस किया 183 रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से एंड वहीं फाइनल डिविडेंड अनाउंस किया 194 रुपीस पर स्टॉक के हिसाब से। तो टोटल अगर हम इसे कंबाइन कर दे तो पर स्टॉक के हिसाब से कंपनी ने 377 रुपीस का डिविडेंड अनाउंस किया है एंड इस डिविडेंड को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो ट्वेंटी एट्थ ऑफ अप्रैल की होने वाली है। तो अब अगर आपको इस स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको इसके डिविडेंड का बेनिफिट मिल पाए तो आपको इस स्टॉक को उसकी एक्स डेट यानी कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ अप्रैल से पहले पहले परचेस करना होगा। एंड दोस्तों आज की वीडियो के अंदर इतना ही, यही पांच Stocks थे जिन्होंने यहाँ पे धमाकेदार stock bonus, stock split and dividend announce किया था।
अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.